हेलो गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि आप सभी जितने भी स्टूडेंट ने जून 2022 में, जिसका एग्ज़ाम 22 जुलाई से लेकर के 5 सितंबर तक कंडक्ट करवाया गया था, अगर आपने फाइनल ईयर के एग्जाम दिए हैं तो आप सभी को Provisional Certificate और Marksheet कब मिलेगा। और जितने भी जुलाई 2019 के स्टूडेंट हैं और जितने भी जुलाई 2020 के स्टूडेंट हैं, अगर आप इस इन सारे, क्योंकि दोनों ही प्रमोटेड हैं, तो आप सभी को मार्कशीट कब मिलेगी और आपको डिग्री कब तक मिलेगी, ये सारी चीज़ें मैं आपको इसी वीडियो में मैं आपको बताने वाला। जितने भी अदर्स स्टूडेंट हैं जिन्होंने फाइनल ईयर का एग्जाम दिया, चाहे आप मास्टर डिग्री के हैं चाहे आप बैचलर किसी अन्य डिग्री के हैं, तो आप सभी को IGNOU में डिग्री कैसे मिलती है, आपको क्या-क्या यहाँ से मिलेगा। और आपको बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे मेरे से पूछ रहे हैं कि उन, उनको एमए में एडमिशन लेना है तो एमए में किस प्रकार से एडमिशन ले पाएंगे, इस सारी चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आप डिग्री के लिए कैसे अप्लाई करेंगे और सारी चीज़ें इसमें देखेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि आप सबको पता होगा कि आप सभी का जो एग्जाम है वह 22 जुलाई से लेकर के 5 सितंबर तक हुआ, अगर जिन्होंने भी फाइनल के एग्जाम दिए हैं, और उसका जो रिजल्ट है अभी डिक्लेयर भी हो रहा है कि अभी जो लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पर आप देखिएगा, रिजल्ट की जो लेटेस्ट अपडेट है 27 सितंबर यानी कल की रिजल्ट आया है। अभी आप सबके जो रिजल्ट हैं वो डिक्लेयर हो रहे हैं, वो सितंबर, अक्टूबर और नवंबर के महीने तक आपके लगभग जो रिजल्ट हैं वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। यानी आपने जो फाइनल ईयर के एग्जाम दिए हैं उनका रिजल्ट धीरे धीरे डिक्लेयर किया जा रहा और असाइनमेंट के जो मार्क्स हैं उनको भी अपडेट किया जा रहा। तो आपके जब सभी रिजल्ट का आ जाएगा, तो जैसे आपने देखा कि आपका सभी रिजल्ट का जब आ जाएगा तो उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, देखिएगा जब आपका सभी रिजल्ट आ जाएगा ना तो आपका जो ग्रेड कार्ड होगा, ग्रेड कार्ड में देखोगे आपके जितने सब्जेक्ट हैं सारे कंप्लीट होने जरूरी हैं। तो देखो अभी रिजल्ट डिक्लेयर हो रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट का, बहुत किसी किसी का आया है, किसी का नहीं आया, किसी का 2 आया, किसी का 3 आया है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं आपके, चाहे आपके जितने भी कोर्स सब्जेक्ट हैं, फर्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर के, थर्ड ईयर के, जितने सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट का जब आपका असाइनमेंट के मार्क्स आप देख सकते हैं, असाइनमेंट के मार्क्स हैं, ये थ्योरी के मार्क्स हैं, यानी आप जो रिटर्न का, और सभी सब्जेक्ट में क्या रहेगा आपका कंप्लीटेड शो होना चाहिए। आप देख सकते हैं इसी स्टूडेंट का देखिएगा कंप्लीटेड, कंप्लीटेड, और सभी में देखिए जितने भी सब्जेक्ट हैं आप देख सकते हैं इनका क्या है, सभी में कंप्लीटेड आप मार्क्स हो यहाँ पर शो हो रहा है ना, ठीक है। आपने जितने भी एग्जाम दिए first year, second year, third year के, तीनों ईयर के जो आपने एग्जाम दिए हैं सभी के आपके जब असाइनमेंट के मार्क्स, अभी देखो इनके किसी किसी असाइनमेंट के मार्क्स इनका अपडेट नहीं है। ये, ये बीएजी के स्टूडेंट आप देख सकते हो, इनका फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर इनका पूरा कर, थर्ड ईयर का देखो इनका रिजल्ट आ रहा है, थर्ड ईयर का इनका रिजल्ट भी आ रहा है धीरे धीरे और करके अभी थर्ड ईयर के इनके रिजल्ट आने बाकी हैं। तो इस जैसे इस स्टूडेंट की अगर हम बात करें, इन स्टूडेंट देखो इनके क्या है, कुछ सब्जेक्ट में जैसे कंप्लीटेड, कंप्लीटेड, कंप्लीट, किसी में नोट कंप्लीट भी है, देख सकते हैं किसी किसी में पूरा नहीं है। तो देख सकते हैं इसमें देखिएगा ये थर्ड ईयर का सब्जेक्ट है, नोट कंप्लीट है, जितने भी थर्ड ईयर के सब्जेक्ट हैं। देखो जब आपका थर्ड ईयर का असाइनमेंट का, असाइनमेंट के मार्क्स अपडेट हो जाएंगे। और जब आपके थ्योरी का मार्क्स अपडेट होगा, सभी में आपका क्या शो करेगा, कंप्लीट शो करेगा, ठीक है। स्टूडेंट का दिख रहा तो आप देख सकते हैं, इस स्टूडेंट का आपको दिख रहा है, इनका सारा कंप्लीट शो रहा है, आप देख सकते हैं सभी सब्जेक्ट में completed, completed, a first year और सेकंड ईयर का ही अभी इनका रिजल्ट था, थर्ड ईयर के अभी इनके मार्क्स अपडेट नहीं है। जब आपका first year, second year, third year तीनों ईयर का सारा कंप्लीट शो हो जाएगा तो उसके शो होने के बाद क्या होगा कि आपके घर पर क्या IGNOU की तरफ से क्या आएगा, आपको Provisional Certificate आपको और मार्कशीट को भेजा जाएगा, ठीक है। जब आपका थर्ड ईयर का, मैंने क्या बोला, जब आपका first year, second year, third year, अगर आपकी मास्टर डिग्री है तो फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर के सभी असाइनमेंट के मार्क्स अपडेट हो जाएंगे और सभी जो आपने थ्योरी एग्जाम दिए, जब सभी का कंप्लीटेड ग्रेड कार्ड में शो करेगा, जैसे यहाँ पर ग्रेड कार्ड में शो भी कर रहा है। अब आपका फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर का इस प्रकार से जितने सब्जेक्ट हैं, देखो असाइनमेंट का सारा कंप्लीटेड हो जाएगा और आपका रिटर्न का जितना है सारा कंप्लीट शो करेगा। यहाँ पर कंप्लीटेड आना चाहिए, एक भी सब्जेक्ट में नोट कंप्लीट नहीं रहना चाहिए। जब आपका ऐसा ग्रेड कार्ड हो जाएगा फर्स्ट और सेकंड थर्ड ईयर का, उसके बाद क्या होगा, आपके घर पर ना इस प्रकार से आपको क्या Provisional Certificate भेजा जाएगा। इसको क्या बोलते हैं, Provisional Certificate, ताकि आ, ताकि आप जब आपका सारा ग्रेड कार्ड कंप्लीट हो जाएगा, उसके आपके होम एड्रेस पर लगभग पंद्रह दिन से एक महीने, मान लीजिए पैंतालीस दिन के अंदर में क्या आ जाएगा, आपका Provisional Certificate आ जाएगा। इसको वो क्या बोलते हैं, इसको बोला जाता है Provisional Certificate, ठीक है। आपके घर पर आ जाएगा, ठीक है, बाई पोस्ट आ जाएगा IGNOU की तरफ से। इसको, इसके लिए आपको कहीं पर अप्लाई नहीं करना। और इसी के साथ आपकी क्या आ जाएगी, मार्कशीट आ जाएगी। उसी के साथ आपको इस टाइप से आप देखो जितने भी उनके पास क्या घर पर क्या आएगा आपको Provisional Certificate और मार्कशीट आ जाएगी। ये इस टाइप की आपकी मार्कशीट होगी, आप देख लीजिएगा। इसी टाइप से आपको आपके घर पर क्या आएगा, एक Provisional Certificate आएगा। आप इसको मैं पोज करके भी दिखा, बड़ा करके दिखा देता हूं कि ताकि आप सब देख लीजिए। इस टाइप से आएगा भैया आपका मार्कशीट आएगा, आप देख लीजिए। इस टाइप से क्या आएगी, आपके घर पर मार्कशीट आएगी, ठीक है। से एक Provisional Certificate आएगा। इस देखो जब आपका सभी ग्रेड कार्ड में सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा तब आपके घर पर जो मैंने दिखा है ए Provisional Certificate इस प्रकार से आ जाएगा, इसको दे देंगे आपको IGNOU की तरफ से मिल जाएगा और आपको एक मार्कशीट मिलेगी। इस प्रकार से आपके घर पर एक मार्कशीट आ जाएगी। ग्रेड कार्ड कंप्लीट होने के लगभग अगर मान लीजिए तो एक महीने के अंदर में जिस दिन आपका ग्रेड कार्ड कंप्लीट होगा, सभी सब्जेक्ट कंप्लीट हो, उससे एक महीने के अंदर में आपका जो, जैसे आपकी किताबें आती है ना बाई पोस्ट है, वैसे डाकिए के माध्यम से क्या होगा, आपका Provisional Certificate और मार्कशीट आपके घर पर आ जाएगा। इस Provisional Certificate और मार्कशीट से आप कहीं पर भी एडमिशन ले सकते हैं। जैसे बहुत सारे बच्चों को एमए में एडमिशन लेना है, किसी को किसी नौकरी में अप्लाई करना है, तो ये सारा जो Provisional Certificate होगा इसके माध्यम से आप कहीं नौकरी में अप्लाई कर सकते हैं, या आप क्या कर सकते हैं कि आपको कहीं एमए में एडमिशन लेना है या किसी अन्य चीज़ों में अगर बहुत सारे बच्चों को एडमिशन लेना रहता है, नौकरी में अप्लाई करना है, तो आप इस Provisional Certificate और मार्कशीट के माध्यम से, ये जो मार्कशीट है और जो प्रोविजनल है, दोनों के माध्यम से आप कहीं पर भी आप क्या कर सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए आपको मान्यता मिल जाएगी इस दो रुपये। अब क्या होगा, आपको जो डिग्री मिलेगी, डिग्री के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए IGNOU की जो डिग्री होगी, जो मैं कह रहा था, IGNOU की डिग्री इस प्रकार की होती है, ये ओरिजिनल डिग्री आप देख लीजिए। इसी प्रकार से आपको क्या मिलेगी, IGNOU के तरफ से आपको क्या मिलेगी, एक ओरिजिनल डिग्री मिलेगी। देखो Provisional Certificate और मार्कशीट, इसके लिए आपको कहीं पर अप्लाई नहीं करना है, कहीं पर पैसे नहीं देने हैं। जब आपका सारा कोर्स कंप्लीट हो गया तब आपको Provisional Certificate मिल जाएगा, ये वाला, ठीक है। इसके लिए आपको कहीं पर भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ये Provisional Certificate है, ये आपको बिना कहीं अप्लाई, जैसे आपका कोर्स कंप्लीट हुआ आपको प्रोविजनल IGNOU की तरफ से मिल जाएगा। और दूसरा ये आपको ये जो मार्कशीट होगी आपकी, इस मार्कशीट को भी आपके घर पर भेज दिया जाएगा। ये दोनों चीज़ें को आपका सारा जब ग्रेड कार्ड, ग्रेड कार्ड में जब सभी सब्जेक्ट, सभी असाइनमेंट के मार्क्स लग जाएंगे, जितने सब्जेक्ट हैं सबके लग गए, और सभी जितने आपने एग्जाम दिए सभी में पास हो गए, और सभी का जब कंप्लीटेड शो करेगा तब आपके घर पर जिस दिन आपका ग्रेड कार्ड कंप्लीट होगा उसके एक महीने के कितने दिन के अंदर में भाई मेरे, एक महीने के अंदर में आपको क्या इस प्रकार से आपको Provisional Certificate और मार्कशीट को आपको भेज दिया जाएगा। लेकिन आपको जो ओरिजिनल डिग्री होगी, ठीक है, डिग्री है, ये IGNOU की क्या है, ओरिजिनल डिग्री है। आप ये IGNOU की ओरिजिनल डिग्री है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा कॉन्वोकेशन के लिए। आपको पता होगा हर यूनिवर्सिटी में दीक्षांत समारोह होता है, वहां पर IGNOU के कॉन्वोकेशन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। IGNOU का कॉन्वोकेशन का पोर्टल है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा भी होगा, आप देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 36 कॉन्वोकेशन, यानी देखो ओरिजिनल डिग्री के लिए आपको क्या पैसे देने पड़ेंगे और यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। देखो जिन स्टूडेंट ने, देखो जिन स्टूडेंट ने दिसंबर 2021 में और जून 2022 में, देखो जुलाई 2019 के जितने भी स्टूडेंट हैं उन्होंने अपने फाइनल ईयर के जो एग्जाम है उन्होंने जून 2022 में दिया है, जो कि 22 जुलाई से 5 सितंबर तक हुआ। तो आपने जून 2022 में जो आप एग्जाम दिया है, आप अगर सभी सब्जेक्ट पास कर लोगे तो आपको प्रोविजनल मिलेगा और आपको सर्टिफिकेट। लेकिन ओरिजिनल डिग्री के लिए अभी जो मैंने आपको डिग्री दिया था कि ओरिजिनल डिग्री के लिए भैया क्या करना पड़ेगा, आपको इस, इस, इस पोर्टल पर आना पड़ेगा और आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, यहाँ पर इन्होंने बताया भी होगा, यहाँ पर देख लीजिए क्या करें, पीएचडी एमफिल डिग्री के लिए कितने, छः सौ रुपये का, छः सौ रुपये के आपको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। और IGNOU का कॉन्वोकेशन होता है, IGNOU का कॉन्वोकेशन साल में एक बार होता है। देखो जिस भी स्टूडेंट ने, जितने भी स्टूडेंट हमारे होंगे जिन्होंने जून 2022 में, यानी जिन्होंने 22 जुलाई से पाँच सितंबर तक एग्जाम दिया है और वो भी अपना फाइनल ईयर का दिया है, जब वो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर अगर थर्ड ईयर सभी सब्जेक्ट पास कर लेंगे, सारा असाइनमेंट पास कर लिया, सारा थ्योरी का मार्क्स पास कर लिया, रिटर्न पास कर लिया, उनके घर पर Provisional Certificate. देखो, जब आपके घर पर क्या, जब आपके घर पर Provisional Certificate आ जाएगा तब आपको इस, इस यहाँ पर आना पड़ेगा। देखो, Provisional Certificate आने के बाद ही, क्या कह रहा हूँ, Provisional Certificate आने के बाद भी आपको इस पोर्टल पर आना पड़ेगा और यहाँ पर ओरिजिनल डिग्री के लिए, यहाँ पर आपको ओरिजिनल डिग्री के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और डिग्री के लिए आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे, आपको छह सौ रुपये, छह सौ रुपये IGNOU लेगा भाई मेरे डिग्री देने के लिए। और इसका कॉन्वोकेशन क्या होगा, जनवरी फरवरी में अगले साल होने जा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी होगा, इन्होंने डेट भी दे रखी है, आप देख सकते हैं इन्होंने दिया है कॉन्वोकेशन कब होगा, जनवरी फरवरी, ये फरवरी में होगा 2023 में, ठीक है। तो आप यहाँ पर जब आपके पास Provisional Certificate Marksheet घर पर आ जाएगा, Provisional Certificate Marksheet के लिए पैसा नहीं देना है, लेकिन ओरिजिनल डिग्री के लिए क्या करना पड़ेगा भैया, पैसा ले गए और आपको पैसा देना पड़ेगा। तो इसीलिए क्या करना है, इस जब प्रोविजनल आ जाएगा तो इस आईडी पर आना, यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन करना, छह सौ रुपये ऑनलाइन जमा करना पड़ेगा। डिग्री आप जाकर के कॉन्वोकेशन, अरे IGNOU में बहुत बड़ा समारोह होता है जहाँ पर डिग्री मिलती है, मंत्री वंत्री आते हैं, वहाँ पर दिया जाता है। जितने भी रीजनल सेंटर हैं और मैदान गढ़ी में बहुत बड़ा समारोह होता है, कॉन्वोकेशन समारोह, यानी जिसको हम क्या बोलते हैं हिंदी में दीक्षांत समारोह, जहाँ पर भाई मेरे गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट भी आते हैं, वहाँ पर उनको यानी जिन्होंने ऑल इंडिया टॉप किया होगा IGNOU में, उनको गोल्ड मेडल मिलता है। और बाकी देखो, आप अपनी डिग्री कॉन्वोकेशन में जाकर के ले सकते हो या अपने घर पर बाई पोस्ट भी मंगवा सकते हो। जब आप इस पोर्टल पर आओगे, जब आप इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करोगे ना, तो उसमें आपसे IGNOU पूछेगा कि आप अपनी डिग्री कैसा लेना चाहते हैं, कॉन्वोकेशन में आना चाहते हो या घर पर मंगवाना चाहते हैं, तो आप अपने घर पर या वहां पर भी आप अपनी डिग्री मंगवा सकते हैं, ठीक है। तो एक बार बोलूंगा, जितने भी जुलाई 2019 के स्टूडेंट हैं जिन्होंने जून 2022 में अपना फाइनल ईयर का एग्जाम दिया है, 22 जुलाई से लेकर, सॉरी, 22 जुलाई से लेकर के 5 सितंबर तक, तो अगर उनका सारा कोर्स कंप्लीट हो जाता है, first year, second year, third year सारा पास कर लिया, सारा असाइनमेंट का नंबर लग गया, सारा जितना रिटर्न दिया सबका मार्क्स आया और पूरा ग्रेड कार्ड कंप्लीट हो गया, तब आप सभी लोग यहाँ पर आना और अपना डिग्री के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जुलाई 2019 के, जुलाई 2020 के जितने स्टूडेंट हैं, जुलाई 2020 वाले स्टूडेंट भी पूछेंगे, मैंने उनके लिए बोला, तो भाई आप जब अपना थर्ड ईयर का एग्जाम, आपका थर्ड ईयर का एग्जाम कब होगा, जून 2023 में। जब आप सभी लोग जून 2023 में एग्जाम दे देना ना, तब आपका भी ये क्या होगा, आपके घर पर Provisional Certificate आ जाएगा, मार्कशीट आ जाएगी। फिर भी आप, फिर आपको डिग्री के लिए, ओरिजिनल डिग्री के लिए क्या आना, यहाँ पर आप ओरिजिनल डिग्री के छः सौ रुपये आपको क्या देना पड़ेगा, पैसा, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना, चाहे आप कॉन्वोकेशन को अटेम्प्ट करना। हर जगह पर कॉन्वोकेशन हो, Delhi R C one, Delhi R C two, Delhi R C three, Maidan Garhi में होता है, जितने भी रीजनल सेंटर हैं सभी रीजनल सेंटर में इसका प्रोग्राम होता है, तो आप कॉन्वोकेशन में जाकर के ले सकते हैं। वहां पर देखा होगा ना, वो जो सर पर लगाया रहता है उसको डिग्री मिलता है, मंत्री जी देते हैं, इस टाइप का वहां पर फंक्शन होता है, वहां पर भी जाकर के भाई मेरे आप डिग्री ले सकते हो, या अपने घर पर भी आप क्या कर सकते हो, अपनी डिग्री को मंगवा सकते हो। तो ये दोनों काम कर सकते हैं। कॉन्वोकेशन का पोर्टल जरूर, जरूर खुल गया है, लेकिन कॉन्वोकेशन में आपको कब अप्लाई करना है, जब आपके घर पर क्या आ जाएगा, Provisional Certificate और मार्कशीट आएगा, तब आकर के यहाँ पर अप्लाई कर लेना, ठीक है। तो इस ये वीडियो आपको कैसे लगा, मैं यही आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन रहता है कि मुझे डिग्री कब मिलेगा, मुझे आ, मैं कैसे मिलेगी, कैसे क्यों कैसे नहीं मिलेगी, वो सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। अगर आपको अब भी आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर सकते हैं, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और बोलूँगा कि जब सारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, असाइनमेंट के सारे नंबर लग जाएंगे, first year, second year, third year assignment का सारा नंबर आ गया, जितना रिटर्न एग्जाम दिया सबका आ गया, ग्रेड कार्ड जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो घर पे भैया Provisional Certificate जो अभी दिखाया था वो आएगा, मार्कशीट आएगा। और फिर आकर के यहाँ पर क्या करना, आप सभी लोग जितने जुलाई 2019 के स्टूडेंट हैं जिन्होंने फाइनल ईयर का एग्जाम दिया जून 2022 में, तो आप सभी लोग आकर के यहाँ पर अपना डिग्री के लिए रजिस्ट्रेशन कर लेना, चाहे आप अपने घर पर डिग्री मंगवा लेना, चाहे आप कॉन्वोकेशन में जाकर के वहाँ पर कॉन्वोकेशन अटेंड करना, फंक्शन में चला जाना, वहाँ पर अच्छा खासा फंक्शन होता तो वहाँ पर भी अटेंड कर सकते हैं। अभी अगर आपका अभी भी कोई सवाल है तो आप जरूर पूछ सकते हैं। जब अगर किसी स्टूडेंट का तो कॉन्वोकेशन में कैसे अप्लाई करते हैं, और भी मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा और आपको अच्छी तरीके से मैं सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा, डिग्री के बारे में, और भी आपको इन्फॉर्मेशन Provisional Certificate में क्या होता है क्या नहीं होता, जितना बेसिक नॉलेज थी आज मैंने आपको बता दिया। ये वीडियो आपको कैसे लगा मुझे जरूर बताइएगा। अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में करके आप पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।